अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Rumana's world. तो कैसे हैं आप सब? आज हम बनाने वाले हैं पंजाबी स्टाइल पकौड़ा कढ़ी, जो कि बहुत ही ईजिली बनके तैयार हो जाती है और बिल्कुल परफेक्ट टिप्स एंड ट्रिक के साथ, और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप मेरी रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होगी। तो चलिए देखते हैं मेरे किचन में कि कैसे बनाया। तो सबसे पहले मैंने ले लिया था ये चार प्याज है, इसे मैंने बारीक चॉप कर लिया था। ये हम पकौड़े के लिए इस तरीके से कट करेंगे। हम ये पकौड़े में डालेंगे। जैसे हम प्याज के पकौड़े बनाते हैं तो हम लच्छेदार प्याज कट करते हैं, बट हम इसके लिए इस तरीके से कट करेंगे। उसमें मैंने एक कप बेसन डाल दिया था और आधा कप मैंने उसमें और डाला था, तो ये पूरा डेढ़ कप ये मैंने डाला है बेसन इसमें। और एक चम्मच इसमें डालेंगे हम हल्दी का पाउडर।
नमक आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लेना है इसमें। और उसके बाद इसमें मैंने तीन से चार बारीक हरी मिर्च कट कर लिया था, वो इसमें हमें डाल देना है। आप और ज़्यादा लेना चाहते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे ज़्यादा सा हरा धनिया कट कर लिया था मैंने, वो हम इसमें डाल देंगे। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, इससे जो है खुशबू और टेस्ट दोनों बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। एक चम्मच इसमें डाल देंगे हम Red Chilli Powder, अगर आप इसे ज़्यादा ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद हम इसका बैटर बना लेंगे, जैसे हम पकौड़े का बनाते हैं इस तरह की थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करके आप इस तरीके का बैटर बना के रख लीजिएगा।
और अब
अब हम बना लेते हैं दही का जो घोल बनाना है हमें, वो ये मैंने आधा किलो दही लिया था और इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच हल्दी पाउडर डालना है आपको, इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, तो दो चम्मच आप इसमें डाल दीजिए। और उसके बाद इसमें एक कप मैंने बेसन ले लिया था, बेसन को आपको इसमें डाल देना है और डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से फेंट लेना है। इतने अच्छे से फेंटना है कि इसमें कोई भी लम्स नहीं दिखना चाहिए, बहुत ही स्मूथ सा इस तरीके से पेस्ट बना लीजिए और इसको एक साइड में रख देते हैं। तो अभी चलिए पहले हम पकौड़ों को फ्राई कर लेते हैं। तो मैंने ये लोहे की कढ़ाई लिया था, इसमें पकौड़े बहुत ज़्यादा अच्छे फ्राई होते हैं। और मैंने तेल को ना गर्म कर लिया था, तो तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम छोटे छोटे से पकौड़े डाल देंगे मीडियम साइज़ के, जितने बड़े आपको चाहिए आप उस हिसाब से इसमें ऐड कर दीजिए। और फ्लेम को आपको ना मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम में अगर आप फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से हो जाएगा और अंदर से बेसन कच्चा रहता है, तो इसलिए आप फ्लेम को ना मीडियम कर लीजिएगा। और ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ चुका है और बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो चुका है। अब इसका कलर देख रहे हैं, और इसकी जो पकौड़े होते हैं ना वो इतना ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ना, जब इसके अंदर प्याज और सारे मसालों का फ्लेवर आता है ना तो एक अलग सा ही टेस्ट रहता है। तो इस तरीके से ज़रूर से ट्राई करिएगा, जिस तरीके से मैंने बताया है आप लोगों को इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम बनाते हैं इसकी कढ़ी। तो मैंने जो है ना तेल ले लिया था, ये एक कप ऑयल लिया है मैंने, बहुत ज़्यादा इसमें ऑयल नहीं जाता है, कढ़ी में ऑयल बहुत कम जाता है। तो अब इसमें हम डाल देंगे मेथी दाना, ये एक चम्मच है, और इसमें डाल देंगे एक चम्मच ज़ीरा, और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच राई। तीनों चीज़ों को डालिए, थोड़ा क्रैकल होने लगे उसके बाद हम डाल देंगे इसमें Curry Leaves, चार से पाँच है, इससे खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और जब ये थोड़ा सा क्रैकल होने लगेगा उसके बाद इसमें हम डाल देंगे तीन सूखी लाल मिर्च जो होती है खड़ी, वो इसमें हम डाल देंगे। और उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच हींग का पाउडर। इससे क्या है, खुशबू बहुत ज़्यादा अच्छी आती है और अलग सा एक फ्लेवर भी आता है इसमें। उसके बाद इन सारी चीज़ों को ना हल्का सा हम सौटे कर लेंगे। जब ये इसमें से अच्छी से स्मेल आने लगेगी ना, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, दो चम्मच, ज़्यादा नहीं डालना है आपको, बस थोड़ी सी खुशबू आ जाए इसके लिए हम इसमें ऐड करते हैं। और इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे। जब इसका हल्का सा कच्चापन ख़त्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक बारीक चॉप कर लिया था मैंने प्याज, ये इसमें डाल देना है। इसे ब्राउन नहीं करना है, इसे हमें बस हल्का सा सॉफ्ट करना है प्याज को, इसलिए हम इसे लास्ट में ऐड करेंगे। इस जो है ना फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो देखिए लहसुन अदरक भी अच्छे से भुन चुका है और प्याज भी सॉफ्ट हो चुकी है। तो ये हल्दी और लाल मिर्च का घोल बनाया मैंने, एक चम्मच हल्दी, दो चम्मच लाल मिर्च का पानी में मैंने घोल लिया था। इसे इस तरीके से डालने से क्या होता है ना, मसाले हमारे जलते नहीं हैं, क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म है। अगर हम पाउडर फॉर्म में ऐड करेंगे तो जो हमारी मिर्च है और हल्दी वो जल जाएगी, इसलिए हमें पानी में अच्छे से इसे डिज़ोल्व कर लेना है और उसके बाद इसमें डाल देना है और इसे भून लेना है। और थोड़ा पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया था कि मसाले अच्छी तरीके से भुन जाएं। और अब हम इसे रख देंगे फाइव मिनट्स के लिए ताकि जो मसाले भुन जाएं। और ये देखिए मसाला भुन चुका है, तेल सेपरेट हो चुका है और खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। तो अब हम यहाँ पे ना ऐड कर देंगे जो हमने अपना कढ़ी का घोल बनाया था ना, बेसन और दही का, वो हम इसमें डाल देंगे। यहाँ पे डाल दीजिए आप और इसे चलाते रहिए। एक तरफ से आप इसे ऐड करिए और आपको फिर ये हिलाते ही रहना है, क्योंकि अगर आप नहीं चलाएंगे तो फिर वो बेसन नीचे लगने लगेगा। और फ्लेम को आपको बिल्कुल लो करके डालना है, वरना बेसन नीचे से जल जाएगा और फिर लम्स आ जाएंगे। इसमें मैंने थोड़ा पानी भी डाल दिया था और अब इसे हम बिल्कुल मीडियम फ्लेम में चलाते हुए पकाना है। कम से कम ये हम हमें इसे ना दस मिनट के लिए पकाना है। तो ये देखिए पकना स्टार्ट हो चुका है, इसमें बॉयल आने लगा है। इसे मैंने अच्छे से पका लिया है। इसे आपको बीच बीच में चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। तो अब हम इसे बॉयल आने देंगे। तो ये देखिए बॉयल यहाँ पे आना स्टार्ट भी हो चुका था। तो जो पकौड़े हैं ना वो हम यहाँ ऐड कर देंगे। पकौड़े डालने के बाद जो है हम यहाँ सिर्फ
तो फाइव मिनट्स के लिए हम इसे छोड़ देंगे पकने के लिए, क्योंकि हमने अभी पकौड़े ऐड किए हैं। तो जब पकौड़े भी इसमें हम ऐड कर देंगे ना और उसके बाद इसे पका लेंगे तो जो पकौड़े के अंदर इस कढ़ी का फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाता है और ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है। आप इस तरीके से बनाइए और ये देखिए कितना अच्छा बॉयल आने लगा है और हमारी कढ़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अभी हमें ये फाइनल जो स्टेप करना है वो ये है कि हमें इसमें लगाना है तड़का। कढ़ी का जो हम तड़का लगाते हैं, तो चलिए हम बताते हैं कि कैसे लगाना है। तो एक पैन में मैंने ऑयल ले लिया था, ये आधा कप है, इसमें मैंने ज़ीरा डाल दिया है और अब इसमें हम डाल देंगे छः से सात Curry Leaves और उसके बाद इसमें हम डाल देंगे दो ये जो कश्मीरी मिर्च होती है ना वो आपको इसमें डाल देना है और उसके बाद इसे अच्छे से सौटे कर लेना है। और उसके बाद इसमें आप डाल दीजिए एक चम्मच जो कश्मीरी मिर्च आती है ना, रेड कश्मीरी मिर्च, वो आपको इसमें डालना है और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए और फिर आप ऊपर से इसको तड़का लगा दीजिए। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है और इतना अच्छा फ्लेवर आता है ना ये तड़का लगाने के वजह से, और टेस्ट बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो ये देखिए कढ़ी बिल्कुल बन के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म ज़ीरा राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, आप इसे स्टीम राइस के साथ भी खा सकते हैं और ये इतना ज़्यादा फ्लेवर इसमें आता है ना, आप इस तरीके से बना के खाइए।
आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। गर्मा गर्म ये कढ़ी देखिए बन के तैयार है। मेरे मुंह में तो अभी से पानी आ रहा है, मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा है। तो चलिए अभी हम इसे डिश आउट करके दिखाते हैं और इसे खाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए मैंने कढ़ी निकाल रही हूँ। इसके जो पकौड़े होते हैं ना, वो इतना ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। आप इसे, मैंने स्टीम राइस बनाया था और इसके साथ ही मैंने सर्व किया है। ये देखिए पकौड़े कितने ज़्यादा सॉफ्ट हैं, ये बिल्कुल दो उंगलियों से टूट जा रहे हैं। तो चैनल पर नए हैं तो वीडियोस को एंड तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलूंगी नई वीडियो के साथ, जब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।